नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोग जानेंगे किसी भी कार्यालय, खासकर police vibhag में हुए भ्रष्टाचार का खुलासा rti लगाकर आप आसानी से कर सकते हैं। इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में दी जाएगी। इसलिए जो पुलिस पदाधिकारी भ्रष्ट हैं उसके कार्यालय में rti लगाकर आप उसके भ्रष्टाचार का खुलासा आसानी से कर सकते हैं। भ्रष्टाचार का खुलासा करने के बाद उसकी शिकायत सक्षम न्यायालय या प्राधिकार में कर कर उस पर कार्रवाई भी अवश्य करवा सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और भारत में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ आप भी आवाज़ उठा सकें, क्योंकि कोई सरकार, कोई कानून, कोई नियमावली केवल बना देने से भ्रष्टाचार मुक्त नहीं होगा। इसलिए आम जनता को ही इसके खिलाफ आवाज़ अवश्य उठानी चाहिए। मैं आपको बिहार राज्य के जिला मधेपुरा एसडीपीओ कार्यालय, जिसे अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी भी कहते हैं, उसके कार्यालय में हुए भ्रष्टाचार का खुलासा आप लोगों को स्पष्ट दिखाना चाहता हूं, जिससे कोई भी व्यक्ति आसानी से समझ सकते हैं कि किस प्रकार police vibhag में भी भ्रष्टाचार किया जाता है। यह सत्यमेव जयते rti act 2005 के तहत प्रपत्र क द्वारा बिहार में rti आवेदन लिख सकते हैं, टाइप करा सकते हैं या फॉर्मेट भरा सकते हैं या ऑनलाइन भी कर सकते हैं। प्रेषक में अपना नाम और पूरा पता देंगे, पिन कोड भी दे देंगे अवश्य। प्रेषित में जिस भी कार्यालय, जिस भी पुलिस पदाधिकारी या किसी भी कार्यालय को आप rti लगाना चाहते हैं उसका यहाँ पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड दे देंगे। मांगी गई सूचना पहला दिनांक 1/1/2020 से 10/3/2024 तक अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी का कार्यालय उदाकिशुनगंज में सरकार द्वारा विभिन्न मदों में खर्च करने हेतु उपलब्ध कराए गए राशि की जानकारी प्रमाणित कर उपलब्ध कराएं। दूसरा दिनांक इतना इतना तक सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए राशि को कार्यालय द्वारा किए गए खर्च ब्यौरा की सूची प्रमाणित कर उपलब्ध कराएं। तीसरा दिनांक इतना से इतना तक किए गए खर्च कार्य का संक्षिप्त विवरण, कार्य के लिए स्वीकृत राशि, कार्य शुरू होने की तिथि से संबंधित रजिस्टर या संचिका की प्रमाणित प्रति शीघ्र उपलब्ध कराएं। संविधान में अनुच्छेद 19(1 के तहत rti act को मौलिक अधिकार प्राप्त है। इस कारण वांछित सूचनाएं संग्रह कर पठनीय एवं अभिप्रमाणित कर शीघ्र उपलब्ध कराएं। शुल्क में जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवार के हैं वो अपना राशन कार्ड लगाने से धारा 7(5 के तहत निःशुल्क सूचना दी जाएगी।
जिन्हें न राशन कार्ड नहीं है तो वे दस रुपये का भारतीय postal order, non judicially stamp या दस रुपये का डीडी बनाकर भी आप शुल्क जमा कर सकते हैं। राशन कार्ड वाले अपना राशन कार्ड की छाया प्रति अवश्य लगा देंगे। नोट, झूठी भ्रामक अधूरी सूचना देने पर भारतीय दंड संहिता की धारा इतना इतना के तहत एफआईआर दर्ज करने का भी प्रावधान है तथा rti एक्ट की धारा बीस एक, बीस दो और उन्नीस आठ बी के तहत भी कार्रवाई की जाती है। अपना नाम पूरा पता लिखकर आप आसानी से भ्रष्टाचार का खुलासा कर सकते हैं। मैंने स्पष्ट इस पत्र को लगाया था, जिसके जवाब में एसडीपीओ कार्यालय द्वारा, अनुमंडल पुलिस द्वारा क्या जवाब दिया गया है आप लोग स्पष्ट देखें और आप लोग भी आसानी से समझ सकते हैं कि किस प्रकार भ्रष्टाचार का प्रयोग किया जाता है। यह पत्रांक दिनांक है। मैंने तीन आवेदन लगाया था, जिसमें तीसरा आवेदन में इस तरह की सूचना मांगी गई थी, तो आप लोगों को उनका जवाब में साक्ष्य के साथ दिखा रहा हूँ। यह तीन प्रश्न था जिसके एवज में मैंने मांगा था। तो ये लिखते हैं कि अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी का कार्यालय उदाकिशुनगंज में सरकार द्वारा विभिन्न मदों में खर्च करने हेतु कोई राशि उपलब्ध नहीं कराई गई है। आप लोग देखें, दिनांक एक एक दो हज़ार बीस से दस तीन दो हज़ार चौबीस, कहने का मतलब तीन साल से ऊपर की मैं लगभग सूचना मांगे था, जिसमें बताया गया है कि तीन साल से सरकार द्वारा कोई भी खर्च करने हेतु राशि उपलब्ध नहीं कराई गई है। क्या आप लोगों को लगता है कि तीन साल से एसडीपीओ कार्यालय अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी अपने जेब के पैसे से कार्यालय चला रहे हैं? ऐसा कभी नहीं हो सकता। यह बिल्कुल झूठी सूचना है, क्योंकि इन्हें डर था कि यदि मैं सही जानकारी दूंगा तो फिर उससे संबंधित सूचनाएं मांगी जाएगी, इसलिए भ्रष्टाचार को दबाने के लिए इस तरह की सूचना दी गई है। दूसरा में भी देख लिए, चूँकि अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कार्यालय में कोई राशि उपलब्ध नहीं कराई गई है, इसलिए कार्यालय में खर्च ब्यौरा की सूची संधारित नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि तीन वर्ष से कार्यालय में कोई खर्च नहीं दिया गया है, वो भी पुलिस पदाधिकारी का कार्यालय, उन्हें गाड़ी चलाने के लिए पेट्रोल की राशि दी जाती है, फाइल कागजात, बहुत ऐसे चीज़ हैं कार्यालय में जिसको उपलब्ध कराने हेतु सरकार समय समय पर राशि भुगतान किया करती है, लेकिन ये कह रहे हैं कि कोई राशि भुगतान नहीं की गई है, इसलिए कोई खर्च का ब्यौरा नहीं है। तीसरा भी इसी तरह की मैंने सूचना मांगी थी कि दिनांक एक दो हज़ार बीस से इतना तक किए गए खर्च कार्य के संक्षिप्त विवरण, कार्य के लिए स्वीकृत राशि, कार्य शुरू होने की तिथि से संबंधित रजिस्टर संचिका की प्रमाणित प्रति शीघ्र उपलब्ध कराएं।
तो इसमें उत्तर देते क्रम संख्या एक एवं दो के उत्तर में निहित है। इस प्रकार भ्रष्टाचार को दबाने के लिए इस प्रकार की सूचना दी गई है। आशा करता हूं कि आप लोग भी आसानी से समझ गए होंगे कि police vibhag में भी भ्रष्टाचार को दबाने के लिए किस प्रकार की सूचना दी जाती है। मैं इस संबंध में आगे शिकायत बात दायर करने जा रहा हूं और एसडीपीओ को एक लीगल नोटिस भी भेज चुका हूं। आप लोग अवश्य इस तरह के भ्रष्टाचार का उजागर करके भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी ला सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। आप लोगों को यह वीडियो कितना उपयोगी लगा अवश्य कमेंट कर बताएंगे।